मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के रवि कुमार ने पहले चरण के चुनाव के लिए मतदाता पर्ची का वितरण सात-आठ नवंबर तक पूरा करने का निर्देश दिया है। सीईओ ने बताया कि इस बार मतदाता पर्ची में अंकित सीरियल नंबर और पार्ट नंबर को घेरे में दर्शाया गया है, ताकि मतदाता उन दोनों नंबरों को नोट कर मतदान केंद्र पर जाएँ और आसानी से मतदान कर सकें। उन्होंने कहा कि इससे जहाँ समय की बचत होगी, वहीं मतदान की गति भी बढ़ेगी। श्री कुमार ने स्पष्ट किया कि मतदाता पर्ची मतदाता पहचान पत्र नहीं है। उन्होंने कहा कि पूर्व में ऐसा देखने को मिला है कि मतदाता पर्ची को पहचान पत्र समझकर मतदान करने लोग पहुंच जाते हैं और अनावश्यक रूप से परेशान होते हैं।
नहीं हुई तो
मतदाता पहचान पत्र के अलावा कुल 12 तरह के आईडी प्रूफ मतदान के लिए भारत निर्वाचन आयोग द्वारा स्वीकृत हैं।
नंबर वो सीरियल नंबर का राउंड करके देने के लिए बोला। वो सीरियल नंबर रहेगी तो बूथ में वो जल्दी से जल्दी उनका वोट करने के लिए प्रक्रिया बढ़ा सकता है, उसका बारे में हम लोग इस बार वो कर रहे हैं। या भी एक भी याद रखना है, मतदाता पर्ची आईडी प्रूफ नहीं है। उनका अपने वोटर आईडी कार्ड लेके आना, नहीं मतलब कमीशन के द्वारा बारह आईडी कार्ड का निर्धारित किया हुआ उसमें एक दस्तावेज के लेके आना है। आपका मतदाता पर्ची लेके आएँगे तो आपका वोटिंग स्पीड बढ़ेगी, नहीं मतलब आपका बूथ पर एक टोकन दिया जाएगी आपका सीरियल नंबर देखने के लिए, ताकि आपका पी उनका पास, आपके पास पोलिंग ऑफिसर वन है, उनका पास आपका समय ज्यादा नहीं लगेगी, जल्दी अपने मार्किंग आप में करने के लिए आसान होगा। इसी आधार पर वोटिंग का स्पीड बढ़ेगी। ये एक तरीका है, उसका आपका माध्यम से मैं आप सबको सूचित करना चाहता हूँ।